बसपा प्रमुख मायावती ने उत्तर प्रदेश के संभल जिले में हुई पथराव की घटना पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने यूपी सरकार और प्रशासन को दोषी ठहराते हुए कहा है कि उपचुनाव के अप्रत्याशित नतीजों के बाद मुरादाबाद मंडल, खासकर संभल में तनाव था। ऐसे में मायावती का कहना है कि सरकार और प्रशासन को मस्जिद मंदिर विवाद का सर्वे शांतिपूर्ण तरीके से आगे बढ़ाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया, जिसके परिणाम स्वरूप हिंसा और हंगामा हुआ। मायावती ने कहा कि ये बेहद निंदनीय है। यूपी सरकार और प्रशासन पूरी तरह से जिम्मेदार है। इस मामले में दोनों पक्षों को साथ लेकर शांतिपूर्ण तरीके से काम करना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। उन्होंने संभल के लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की है और कहा है कि इस तरह की घटनाओं से बचने के लिए प्रशासन को और अधिक सतर्क रहना चाहिए। मायावती के बयान के बाद ये मामला और भी गर्मा गया है और प्रदेश में शांति की स्थिति बनाए रखने की आवश्यकता पर जोर दिया जा रहा है।
और अब मैं विरोधियों की इन सभी साजिशों के बीच अपनी पार्टी के लोगों ने अपने उम्मीदवारों को यहाँ उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र में, झारखंड में और ख़ासकर उत्तर प्रदेश में जो नौ विधानसभा की सीटों पर बाई इलेक्शन हुए, तो इन सभी सीटों पर अपनी पार्टी के लोगों ने अपने पार्टी के उम्मीदवारों को जिताने के लिए जो पूरे जी जान से कोशिश की है, तो उनका मैं पूरे तय दिल से आभार प्रकट करते हुए अब मैं अपनी बात यहीं समाप्त करूं। लेकिन इससे पहले मैं यूपी सरकार को ये भी कहना चाहूँगी, कल यूपी में उपचुनाव को लेकर आए अप्रत्या-, अप्रत्याशित नतीजों के बाद से खासकर संभल जिला सहित पूरे मुरादाबाद मंडल में काफ़ी तनाव की स्थिति व्याप्त थी कल से ही। ऐसे में शासन व प्रशासन को संभल में मस्जिद व मंदिर विवाद को लेकर सर्वे कराने का कार्य आगे बढ़ाना चाहिए था, जो तो ये ज़्यादा बेहतर होता। लेकिन ऐसा ना करके जो आज वहाँ सर्वे के दौरान जो कुछ भी बवाल हुआ है, हिंसा हुई है, तो उसके लिए यूपी का शासन व प्रशासन पूरी तरह से जिम्मेवार है। ये अति निंदनीय है। ये जो भी कुछ उधर हो रहा है ये अति निंदनीय है, जबकि ये काम दोनों पक्षों को साथ में लेकर शांतिमय ढंग से किया जाना चाहिए था, जो नहीं किया जा रहा है। ऐसे में अब मैं खासकर संभल के सभी लोगों से वहाँ शांति व्यवस्था बनाने की भी पुरजोर अपील करते हुए अपनी बात यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद। जय भीम।